Students, welcome to this new session of quant, है ना। आज के इस सेशन में हम देखेंगे arithmetic progressions. तो भाई जो Quants में आपका टॉपिक होता है सीक्वेंसेस एंड सीरीज, राइट, उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है आपका एपी का, है ना, arithmetic progression. So apart from AP in the sequences series you have, देखो सीरीज तो आपका पूरा अलग एक पार्ट हो जाता है, है ना। सीक्वेंसेस में आपका भाई आ जाता है AP, GP and sometimes HP also. तो भाई उसका जो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है एपी, ये हम यहाँ पे देखेंगे। So let's start that session. तो सबसे पहले भाई arithmetic progression का कॉन्सेप्ट अब समझ लेते हैं, ठीक है। कब आप कहते हो कि कोई set of numbers arithmetic progression में है? देखो कोई भी रैंडम आपके पास अगर नंबर दिया हो, let's say 2, 3, 4, 5, अब क्या ये नंबर्स arithmetic progression में है पता करने के लिए आपको क्या करना चाहिए पता है? आप 3 माइनस 2 करो, उसके बाद 4 माइनस 3 करो, उसके बाद 5 माइनस 4 करो, क्या सेम नंबर आ रहा है? देखो 3 माइनस 2 करोगे आपके पास 1 आ रहा है, 4 माइनस 3 करोगे आपके पास फिर से 1 आ रहा है, 5 माइनस 4 करोगे आपके पास फिर से 1 आ रहा है। तो भाई अगर ये सेम सेम नंबर्स आ रहे हैं तो फिर ये एपी है, ठीक है। अगर यहाँ पे सेम नंबर नहीं आ रहे होते तो ये एपी नहीं होता, राइट। इसके भाई और एग्जाम्पल्स आपके हो सकते हैं दैट 3, 5, 7, 9। यहाँ पे भी देखो डिफरेंस कितना है, इसको कहते हैं कॉमन डिफरेंस। कॉमन डिफरेंस यानी कि common because it is same and difference is 3 minus 2, है ना। Subsequent number minus the previous number. जैसे कि 5 माइनस 3 कितना होता है, 2 होता है। 7 माइनस 5 कितना होता है, 2 होता है। 9 माइनस 7 कितना होता है, 2 होता है। तो भाई आपका जो कॉमन डिफरेंस आ रहा है यहाँ पे 2 आ रहा है common difference, right. So therefore this is also AP. तो अब कोई भी जनरल टर्म आप कैसे लिख सकते हो, आप लिख सकते हो भाई मान लो ये ए वन है, ये ए टू है, ये ए थ्री है, ये ए फोर है ना। First term, second term, third term, fourth term, ऐसे लिखते हैं हम, A one, A two, A three, A four. अब देखो ए वन है ये, अब मान लो यहाँ पे जो कॉमन डिफरेंस हुआ दैट इज सम डी, ठीक है, कॉमन डिफरेंस है आपका कोई भी नंबर डी। तो अब जो ए टू है आपका, देखो पहला नंबर तो ए वन ही है, अब ए टू की जगह पे आप लिख सकते हो ए वन प्लस डी, है ना, बिकॉज अब देखो अगर यहाँ पे जैसे 5 था तो इसको आप 5 को लिख सकते हो 3 प्लस 2, राइट, 3 प्लस 2 से 5 आएगा। जैसे यहाँ पे 3 था, 2 प्लस 1, यानी कि जो फर्स्ट टर्म था plus the common difference, right, first term plus common difference करके आप नेक्स्ट टर्म को लिख सकते हो। तो भाई फर्स्ट टर्म आपका ए वन है प्लस कॉमन डिफरेंस करके आप ए टू लिख सकते हो, है ना। जो ए थ्री होता है इसको आप लिख सकते हो A one plus two D. अब ये क्यों हुआ, अब देखो ये जो 7 है इस 7 को आप लिख सकते हो 3 प्लस 2 प्लस 2, है ना, टू डी यानी कि ट्वाइस ऑफ डी। यहाँ पे भी आप यहाँ पे देख सकते हो 2 प्लस 2 करोगे यानी कि ये वाला प्लस 2, तो 3 प्लस ट्वाइस ऑफ 2 यानी कि 3 प्लस 4 7 आ जाएगा आपका। तो जो थर्ड थर्ड टर्म होता है वो होता है A one plus two D. अब यहाँ पे आप पैटर्न देख लो, जब आपका 2 है, ए टू है यहाँ पे, तो डी के साथ जो कोएफिशिएंट आ रहा है वो 1 आ रहा है, राइट। जब आपका ए थ्री है यानी कि थर्ड टर्म है, डी के साथ जो कोएफिशिएंट आ रहा है वो 2 आ रहा है, राइट। तो भाई ए फोर में क्या होगा, A one plus three D, है ना। तो कोई भी रैंडम नंबर आप आपसे अगर पूछ लिया जाए भाई ए थाउजेंड डी, नहीं ए हंड्रेड डी अगर मान लो पूछ लिया जाए, तो आप क्या लिखोगे इसको, आप लिखोगे ए वन right, this is A naught nine, A one plus ninety nine D, है ना, माइनस वन। जैसे टू में आप देख रहे थे वन डी, थ्री में देख रहे थे टू डी, फोर में देख रहे थे थ्री डी, वैसे हंड्रेड डी में होगा भाई आपका ninety nine D, right. Similarly अगर आपका ए फाइव हंड्रेड डी पूछा जा रहा है, सो अगेन फर्स्ट टर्म, है ना, A one is your first term, first term plus five hundred minus one क्या होता है, four ninety nine, so four ninety nine times the common difference D. तो बस ये आपको चीज़ पता होनी चाहिए, बस इतना सा कॉन्सेप्ट है आपके arithmetic progression में। इतना कॉन्सेप्ट अगर आपने अच्छे से समझ लिया हो तो फिर जो आपके क्वेश्चंस आते हैं वो काफ़ी आसानी से आपसे हो सकते हैं। बट सिर्फ आपको बस ये फॉर्मूला नहीं पता होना चाहिए, आपको ये समझ में आना चाहिए कि ये हो क्या रहा है, है ना, कॉमन डिफरेंस होता क्या है और जो हम टर्म्स लिख रहे हैं वो किस हिसाब से लिख रहे हैं। So that's all and you will be done with your arithmetic progression, ठीक है। Let's look at few questions. तो भाई फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि एक एपी दिया हुआ है आपको, इसका टेंथ टर्म बताना है आपको, ठीक है। अब भाई एपी क्या है आपका, टू सेवन ट्वेल्व, है ना। कॉमन डिफरेंस देखो क्या है, टू और सेवन में डिफरेंस कितना है, फाइव का डिफरेंस है। सेवन और ट्वेल्व में डिफरेंस कितना है, फाइव का डिफरेंस है। तो भाई प्लस फाइव प्लस फाइव करते जाओ, आपके पास टेंथ टर्म मिल जाएगा। तो इसके दो तरीके हैं, राइट। एक तो हम भाई ट्वेल्व के बाद सेवनटीन लिख दें, सेवनटीन के बाद प्लस फाइव फिर से कर दें, right. So twenty two, twenty seven, thirty two, thirty seven, forty two, है ना, ऐसे ऐसे करते जाए तो भाई fourth term, fifth term, six term, seven term, eight term, ninth term और नेक्स्ट फोर्टी सेवन आपका आ गया टेंथ टर्म, है ना, ये आपका टेंथ टर्म आ गया। ये एक तरीका है डेफिनेटली, ये गलत तरीका नहीं है, ठीक है, यहाँ से भी आपका आंसर आ जाएगा। बट बीइंग uh, इसको अगर बहुत जल्दी सॉल्व करना हो, क्योंकि भाई यहाँ पे टेंथ दिया है, अगर यहाँ पे हंड्रेड पूछ लेता तो क्या करते हैं, तो फिर आप ऐसे लिखते हुए नहीं जा सकते थे ना। तो यहाँ पे जो हमने भी फॉर्मूला सीखा है वो फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। देखो टेंथ टर्म यानी कि ए टेन, है ना, टेंथ टर्म यानी कि ए टेन। अब ए टेन हमने क्या सीखा, हमने सीखा हुआ है भाई जो आपका ए एन होता है, ए एन क्या होता है, that is A one plus N minus one D, है ना। जैसे हमने देखा था भाई ए टू होता है आपका A plus D, A three होता है आपका ए प्लस टू डी, वहीं से आपका आता है कि ए एन होता है A plus N minus one D basically, ठीक है। अब ए वन या ए सेम फर्स्ट टर्म आपका है, फर्स्ट टर्म क्या है यहाँ पे टू है, राइट। तो ए टू हो जाएगा, ए टेन की जगह पे आप लिखोगे पहले ए प्लस नाइन डी, है ना, यहाँ पे एन की जगह पे आपने टेन लिख दिया तो एन माइनस वन आपका नाइन हो गया, right. So A ten is A one plus N minus one D, which means A ten is equal to A plus nine D, right. अब A plus nine D, A क्या है आपका, ए यहाँ पे टू है, है ना, नाइन, डी क्या है आपका फाइव है, तो nine times five, so two plus five nine ज़ा forty five, that is forty seven. तो देखो यहाँ पे भी आप, आपका आंसर फोर्टी सेवन आया, यहाँ पे भी आपका आंसर फोर्टी सेवन आया। बस फर्क इतना है कि अगर यहाँ पे आपसे पूछा होता हंड्रेड टर्म, तो फिर अगर आपको ये मेथड नहीं पता है तो फिर आप इसको बहुत टाइम ले लेता आपका ये सॉल्व करने में, राइट। लेकिन यहाँ पे जब अगर आपसे हंड्रेड टर्म पूछ लिया गया, ठीक है, अगर आपसे ए हंड्रेड पूछा जा रहा है, आप सिंपली लिखोगे ए प्लस नाइन्टी नाइन डी, है ना। ए क्या है आपका, ए टू है आपका, राइट, नाइन्टी नाइन टाइम्स डी क्या है आपका, फाइव है। बस इसको आप सॉल्व कर दोगे कि भाई नाइन्टी नाइन टाइम्स फाइव क्या होता है, नाइन नाइन्टी का हाफ, राइट, उसका प्लस टू कर दोगे, आपका आंसर यहाँ पे आ जाएगा। तो भाई ये होता है आपका फोर फिफ्टी प्लस फोर्टी फाइव, है ना, फोर नाइन्टी फाइव plus two, so four ninety seven हो गया आपका आंसर, राइट। ए हंड्रेड, यहाँ पे आपका कोई भी टर्म पूछ सकता है, A five hundred, that also you can find out. कैसे भाई, A plus four ninety nine times D, है ना, आपका ए है two plus four ninety nine times five, बस इतना आपको करना है। इसमें आपको फिर फाइव हंड्रेड टर्म्स लिखने की जरूरत नहीं है, हंड्रेड टर्म्स लिखने की जरूरत नहीं है। तभी इसको आप सीक्वेंस कहते हो कि यहाँ पे कोई पैटर्न फॉलो हो रहा है, उस पैटर्न के हिसाब से आप कोई भी आगे का टर्म या कोई भी पीछे का टर्म भी इवन आप फाइंड आउट कर सकते हो, right. Next question, which of the, which term of the A P twenty one eighteen fifteen is minus eighty one, ठीक है, माइनस एट्टी वन क्या कोई टर्म होगा। अब देखो जो ए पी आपका डिक्रीज हो रहा है, है ना, ट्वेंटी वन के बाद आपका उससे छोटा नंबर आया, एटीन के बाद एटीन से भी छोटा नंबर फिफ्टीन आया, तो क्या कोई टर्म माइनस एट्टी वन होगा। अब ये कैसे करेंगे, ठीक है, तो सबसे पहले भाई ट्वेंटी वन है आपका, है ना, फिर आपके पास एटीन है, फिर आपके पास फिफ्टीन है, तो भाई कॉमन डिफरेंस देख लेते हैं क्या है। कॉमन डिफरेंस देखो ट्वेंटी वन और एटीन में कितना फर्क है, माइनस थ्री का फर्क है, है ना, माइनस थ्री का, क्योंकि आप कॉमन डिफरेंस कैसे करते हो, कॉमन डिफरेंस आप A two minus A one find out करते हो, है ना, ना कि A one minus A two, मतलब next number minus previous number करते हो। तो एटीन माइनस ट्वेंटी वन करोगे आपको माइनस थ्री आ जाएगा कॉमन डिफरेंस। यहाँ पे देखो कॉमन डिफरेंस सेम है, माइनस थ्री है, तो भाई इन्होंने दिया हुआ है एपी तो सेम होना ही था वहाँ पे, राइट। अब ये देखो कॉमन डिफरेंस आपका माइनस थ्री है, फर्स्ट टर्म आपका ट्वेंटी वन है। किसी भी एपी में आपको दो चीज़ें पता हो तो आप कुछ भी फाइंड आउट कर सकते हो, एनीथिंग लिटरली, है ना। क्या आपको बस पता हो कि भाई ए क्या है आपका, ए यानी कि फर्स्ट टर्म, ठीक है, ए पता हो आपको, और आपका कॉमन डिफरेंस यानी कि डी जो होता है वो पता हो, दो चीज़ें पता हो आप 99% क्वेश्चंस एपी के सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो भाई ए है आपका यहाँ पे 21, डी है आपका माइनस थ्री। अब पूछ रहे हैं कि कौन सा टर्म माइनस एट्टी वन होगा, ठीक है। तो आपसे भाई यहाँ पे ए एन आपको दिया हुआ है कि 81 है, आपको एन की वैल्यू निकालनी है कि कौन सा टर्म होने वाला है, राइट। एंथ टर्म हम, हम मान लेते हैं भाई आपका जो एंथ टर्म है ये माइनस एट्टी वन है, ठीक है, not eighty one, minus eighty one. तो भाई एंथ टर्म आपका माइनस एट्टी वन है, so A N is equal to minus eighty one, right. तो ए एन का फॉर्मूला क्या होता है, हमने देखा हुआ है भाई, ए एन आपका होता है ए पी जब आप बात करते हो A plus N minus one D, right. This formula we have already seen, A N is equal to A plus N minus one D. Now will apply this here, है ना। यहाँ पे ए एन की जगह पे हमने लिखा A plus N minus one D, now this is equal to minus eighty one, ठीक है। अब ए क्या है आपका, ए आपको पता है ट्वेंटी वन है, तो ट्वेंटी वन प्लस एन नहीं आपको नहीं पता है, ठीक है, एन माइनस वन, तो डी क्या है आपका माइनस थ्री है, right. So this is minus eighty one all together, है ना। तो आपका जो भाई N minus one times minus three हो गया, वो हो गया भाई minus eighty one times minus eighty one minus twenty one, है ना। So this is hundred and two minus one zero two, right, minus one zero two that is minus three times N minus one, है ना। अब देखो माइनस और माइनस हम कैंसिल कर देते हैं, और थ्री देखो ये थ्री का मल्टीपल भी है, राइट। सो थ्री थ्री ज़ा नाइन फोर ज़ा, तो N minus one is equal to thirty four, है ना। N minus one is equal to thirty four, तो आपका यहाँ पे एन आ गया thirty five, thirty five. So thirty fifth term, यहाँ पे आपको पूछा कि कौन सा टर्म होने वाला है, तो आप इसका आंसर क्या हो गया, thirty fifth term is going to be Minus eighty one, right. So यहाँ पे आपको क्वेश्चन, अब मान लो भाई इतना डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं होता, क्वेश्चन होता है यहाँ पे कि is there any term that is going to be minus let's say, uh, minus seventy seven, क्या कोई टर्म माइनस सेवेंटी सेवन होगा? अगर यहाँ पे क्वेश्चन ये होता है तो आप कैसे फाइंड आउट करते हैं, right. So let us से कि भाई ए एन, ए एन है माइनस सेवेंटी सेवन, हम मान लेंगे कि है। अब देखेंगे क्या एन की कोई वैल्यू आ रही है, तो let us see a plus n minus one times d is minus seventy seven, right. A क्या है आपका ट्वेंटी वन है, uh, फिर plus minus three times n minus one, this is minus seventy seven. अब इसको सॉल्व करेंगे तो minus three times n minus one is equal to minus seventy seven minus twenty one, तो कितना हो जाएगा ninety eight, right, minus ninety eight. तो माइनस और माइनस तो कैंसिल हो गया, लेकिन जब आप n minus one is equal to ninety eight by three करोगे, अब देखो यहाँ पे कोई होल नंबर नहीं आपके पास नहीं आएगा, है ना, because जो नाइन्टी एट, अ, है, नाइन्टी एट का कोई फैक्टर है ही नहीं थ्री, है ना, तो यहाँ पे आपका आंसर है वो डेसिमल्स में आ जाएगा। तो क्योंकि डेसिमल्स में आपका आंसर आ रहा है, कोई होल नंबर नहीं आ रहा है ना, आप यहाँ पे लिख दो कि नो होल नंबर, राइट। तो सेवन, माइनस सेवेंटी सेवन कोई टर्म नहीं होगा, ठीक है। और वैसे भी आप देख सकते हो यहाँ पे पैटर्न क्या है, सिर्फ थ्री के मल्टीपल्स हैं, है ना, फिफ्टीन, उसके बाद भाई ट्वेल्व, इसके बाद आपका नाइन, तो बेसिकली आपके थ्री के मल्टीपल्स हैं। तो सिर्फ जो इस, अ, अ, सीक्वेंस में आएंगे वो सिर्फ थ्री के मल्टीपल्स ही आएंगे। ये माइनस सेवेंटी सेवन जो है ये थ्री का मल्टीपल बिल्कुल भी नहीं है, right, because seven plus seven is fourteen, है ना, एक नंबर मिसिंग है इसमें, तो ये थ्री का मल्टीपल नहीं है, तो ये इस, अ, एपी का पार्ट भी नहीं होगा। तो यहाँ पे क्वेश्चंस काफ़ी तरह से बन सकते हैं, जो बेसिक चीज़ है आपके पास वो सेम रहती है कि अगर आप ए, आपके पास ए और डी है तो फिर you can definitely try and solve questions, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, determine the AP whose third term is five and seventh term is nine, ठीक है। अब डिटरमाइन द एपी का मतलब होता है आप उस एपी को लिखो, है ना, उस एपी को लिखो। मान लो भाई एपी आपका है A one, A two, A three, A four, A five, तो इस एपी को लिखो, नंबर्स इसका एपी लिखो। अगर आपको दिया है कि थर्ड टर्म फाइव है और सेवन्थ टर्म नाइन है, ठीक है, तो चलो हम देख लेते हैं भाई आपका थर्ड टर्म दिया हमको। So A three is given to us as five, right, and then, uh, we know that, uh, seventh term, so A seven is given to us as nine. अब देखो ए थ्री क्या होता है, ए थ्री होता है आपका A plus two D, right, A plus two D आपको दिया हुआ है कि ये फाइव है। ए सेवन क्या होता है, ए प्लस सिक्स डी, ये आपको दिया हुआ है कि ये नाइन है। अब ये आपके दो इक्वेशन है, इक्वेशन वन है, ये इक्वेशन टू है, ठीक है। अब मान लो हमने इक्वेशन टू माइनस इक्वेशन वन किया, सेकंड इक्वेशन में सब्ट्रैक्ट कर दिया फर्स्ट इक्वेशन को, तो भाई आपका ए माइनस ए हो जाएगा zero, right, A minus A हो गया zero, six D minus two D हो गया plus four D, right, six D minus two D, four D हो गया, और राइट हैंड साइड में आपका nine minus five that is four, है ना। तो यहाँ पे देखो डी क्या आ जाएगा, यहाँ पे four D is equal to four, so D is equal to one. आपका देखो डी आ गया, अब आपके पास ए आ जाएगा, है ना। फर्स्ट इक्वेशन में आप डी वन डाल दो, तो A plus two times one is equal to five, right, तो ए is equal to five minus two that is three. तो भाई ए की वैल्यू आ गई आपके पास, ए इज थ्री, राइट। ए की वैल्यू आ गई आपके पास और डी की वैल्यू आ गई। अब आप कुछ भी कर सकते हो। अब आपको पूछा गया है डिटरमाइन द एपी, है ना, उस arithmetic progression बताओ। तो भाई arithmetic progression जो ए वन है, सो फर्स्ट टर्म क्या है आपका थ्री है, सेकंड टर्म क्या है आपका थ्री प्लस वन फोर है, उसके बाद क्या है आपका फोर प्लस वन फाइव है, उसके बाद क्या है आपका five plus one six. So this is your AP basically. Three से स्टार्ट होके फिर थ्री के बाद वाले जो सारे नेचुरल नंबर्स हैं, होल नंबर्स हैं, वो हैं, राइट। थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन, ये आपका एपी है। अब क्या नाइन्थ टर्म इसका, अ, क्या इसका सेवन्थ टर्म नाइन आ रहा है? देखो थर्ड टर्म तो इसका फाइव आया, ठीक है, fourth term six, fifth term seven, six term eight और सेवन्थ टर्म नाइन भी आ गया। तो आपका जो एपी है वो सही आ गया, right. So this is the AP that we were, uh, asked in the question, right. Next question, how many two digit numbers are divisible by three? ठीक है, this is a very interesting question और ऐसे क्वेश्चंस आपके बहुत बहुत आ सकते हैं क्योंकि बहुत इंटरेस्टिंग है, आसान है, लगते मुश्किल हैं लेकिन बिल्कुल आसान है। देखो कितने टू डिजिट नंबर्स हैं आपके जो थ्री से डिविजिबल हैं, राइट। इसमें आपको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा कि सबसे पहला two digit, two digit number कौन सा डिविजिबल है। देखो जब आप थ्री के टेबल की बात करते हो, थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व, तो आ गया आपके पास टू डिजिट नंबर है ना। इसके बाद फिर काफ़ी सारे टू, टू डिजिट नंबर आते हैं आपके, फिफ्टीन एटीन, है ना, बहुत बहुत तक जाते हैं वो। तो सबसे जो पहला टू डिजिट नंबर है वो ट्वेल्व है, राइट। उसके बाद कौन सा नंबर है आपका फिफ्टीन है, उसके बाद कौन सा नंबर है आपका एटीन है, उसके बाद ट्वेंटी वन है। पर कहाँ तक लिखते जाओगे, है ना। तो लास्ट हम देख लेते हैं कि लास्ट टू डिजिट नंबर कौन सा है। तो वही जो हंड्रेड है, हंड्रेड आपका थ्री डिजिट स्टार्ट हो जाता है, तो हंड्रेड और ना ही वो मल्टीपल है थ्री का, और हंड्रेड के बाद वाले सारे मल्टीपल्स होंगे लेकिन वो, अ, थ्री डिजिट हो जाएंगे। तो टू डिजिट होता है हंड्रेड के पहले नाइन्टी नाइन, क्या नाइन्टी नाइन मल्टीपल है थ्री का? बिल्कुल है, तो नाइन्टी नाइन आपका लास्ट नंबर आ जाता है, राइट। तो बेसिकली आपका ये नंबर्स बन जाते हैं कि twelve, fifteen, eighteen, twenty one and so on till ninety nine. अब क्या ये एपी में है? देखो कॉमन डिफरेंस कितना है थ्री, कॉमन डिफरेंस कितना है थ्री, थ्री, तो भाई कॉमन डिफरेंस सेम है, देयरफॉर ये आपका arithmetic progression है, है ना। अब आपको बताना है कि कितने नंबर्स हैं टोटल, कितने नंबर्स हैं। अब यहाँ पे देखो इंटरेस्टिंग क्यों है ये, क्योंकि आपको फर्स्ट टर्म दिया हुआ है, आपको फर्स्ट टर्म है ट्वेल्व, आपको कॉमन डिफरेंस भी दिया हुआ है कि थ्री है, और आपको लास्ट टर्म दिया हुआ है, ठीक है, आपको ए एन दिया हुआ है नाइनटी नाइन। अब लास्ट टर्म आपको नाइनटी नाइन दिया हुआ है, आपको बताना है कि एन की वैल्यू क्या है, है ना। जितनी एन की वैल्यू होगी उतने ही आपके टोटल नंबर होंगे, क्योंकि ये एक नंबर हुआ, ये दो नंबर हुआ, ये तीन नंबर हुआ, वैसे ये एन नंबर्स हुए। तो जितना आपका टोटल एन की वैल्यू होने वाली है उतना आपका कह सकते हो कि <clears throat> मल्टीपल्स, अ, उतने आपके मल्टीपल्स होने वाले थ्री के टू डिजिट मल्टीपल्स, राइट। तो भाई A N is equal to ninety nine आपके पास है। अब फॉर्मूला लगाओ आप ए एन का, ए एन का फॉर्मूला क्या होता है, A plus N minus one D, right, that is equal to ninety nine. अब आपके पास ए की वैल्यू है, बिल्कुल है, है ना, डी की वैल्यू है, है, तो ए भी है डी भी है, आप लगा दो भाई। ए है आपका twelve plus N minus one, D क्या है आपका थ्री है, right. Now this is ninety nine. अब N minus one times three is ninety nine minus twelve, right, ninety nine minus twelve, ninety nine minus twelve क्या होता है eighty seven, right, eighty seven. This is एटी सेवन बाई थ्री भी कर दो आप, that, that is n minus one, है ना। अब थ्री से जब आप डिवाइड करोगे सो थ्री टू ज़ा सिक्स, है ना, बचा यहाँ पे टू, ट्वेंटी सेवन तो नाइन ज़ा, so three times twenty seven, twenty nine is eighty seven, right. तो एन की वैल्यू क्या आ गई यहाँ पे ट्वेंटी नाइन और माइनस वन वहाँ पे गया, प्लस वन हो गया, twenty nine plus one this is thirty. तो भाई एन की वैल्यू आ गई आपके पास n is equal to thirty, right. Very simple question, but काफ़ी ट्रिकी क्वेश्चन लग सकता है ये कि भाई कितने टू डिजिट नंबर है हमको क्या पता। तो इसको जानबूझ के कॉम्प्लिकेटेड आप ही बना सकते हो। क्वेश्चन बहुत सिंपल है कि टू डिजिट नंबर्स हैं, तो ये टू डिजिट कहाँ से शुरू होते हैं आपके टेन के बाद और हंड्रेड के पहले, राइट। टेन के बाद और हंड्रेड के पहले कितने ऐसे नंबर्स आते हैं जो थ्री से डिविजिबल है। तो बेसिकली आपको ट्वेल्व, फिफ्टीन, एटीन ये वाले नंबर्स काउंट करने हैं, तो ये टोटल हो जाएंगे भाई आपके thirty, right. So there are in total there are thirty two digit numbers that are divisible by three, ठीक है। Next question, in a flower bed there are twenty three rose plants in the first row, twenty one in the second, nineteen in the third and so on, ठीक है। अब there are five rose plants in the last last row, how many rows are there in flower bed? So very similar to the previous question, है ना। हालांकि पहला क्वेश्चन इसका, इसके पहला वाला जो क्वेश्चन था वो एक लाइन का था, वो बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड था, और ये थोड़ा सा वर्ड प्रॉब्लम जैसा है, बट दोनों सेम है। I tell you why. So flower bed है भाई जिसमें ट्वेंटी थ्री रोज प्लांट्स है फर्स्ट रो में, ठीक है। फर्स्ट रो में कितने हैं आपके ट्वेंटी थ्री रोज प्लांट्स हैं, सेकंड रो में आपके ट्वेंटी वन रोज प्लांट्स हैं, थर्ड रो में आपके पास नाइनटीन रो, रोज प्लांट्स हैं, है ना, एंड सो ऑन। और आपका जो लास्ट रो है, लास्ट रो में कितने रोज प्लांट्स हैं, फाइव रोज प्लांट्स हैं। तो भाई लास्ट कहाँ तक जा रहा है ये फाइव रोज प्लांट्स तक जा रहा है। अब आपको बताना है कि how many rows are there in the flower bed, ठीक है। टोटल कितने रोज हैं आपको ये बताना है। अब भाई सिंपल सा क्वेश्चन है, यहाँ पे देखो कॉमन डिफरेंस क्या है, टू, अब अब twenty three minus twenty two है ना, ट्वेंटी थ्री माइनस टू, तो माइनस टू माइनस टू है ना, माइनस टू का आपका कॉमन डिफरेंस है। और आपको ये दिया हुआ है ए, ये है आपका, ये आपका डी है, है ना, और आपका ये जो है ये ए एन दिया हुआ है। आपको एन की वैल्यू निकालनी है कि ये कौन सा रो है, है ना। ए एन आपको दिया हुआ है कि फाइव है और आपको एन की वैल्यू निकालनी है, राइट। तो चलो भाई देख लेते हैं। ए एन आपको दिया हुआ है फाइव, तो ए एन क्या होता है, A plus N minus one D, right. This is given to you as five. तो भाई ए का यहाँ पे वैल्यू है twenty three, right, plus N minus one. Now N, N की वैल्यू आपको नहीं पता है, तो भाई एन माइनस वन भी आपको नहीं पता है। डी क्या है यहाँ पे, माइनस टू है, right. Now this is equal to five. इसको सॉल्व कर लेते हैं, N minus one times minus two, this is five minus twenty three, है ना। फाइव माइनस ट्वेंटी थ्री क्या होता है, माइनस एटीन होता है, and N minus one minus two, minus और माइनस हमने कैंसिल कर दिया यहाँ पे, तो एन माइनस वन क्या हो गया आपका, एटीन बाई टू हो गया, है ना। एटीन बाई टू is nine, तो एन क्या हो गया आपका टेन। तो टोटल कितने रोज हैं यहाँ पे, टेन रोज हैं, ठीक है। So how many rows are there in the flower bed, you say ten rows, है ना। अब ये कैसे आप आ, वो कर सकते हो, Let's say verify कैसे करोगे इसको, तो ठीक है, यहाँ पे आप क्योंकि टेन रोज की बात हो रही है तो ये आप लिख के भी देख सकते हो। देखो ट्वेंटी थ्री है, ट्वेंटी वन है, इसके बाद नाइनटीन है, आपको इतना दिया हुआ है तो भाई नाइनटीन के बाद क्या आएगा, सेवनटीन आएगा, सेवनटीन के बाद आएगा आपके पास थर्टीन, फिफ्टीन, सॉरी फिफ्टीन आएगा, थर्टीन आएगा, इलेवन आएगा, नाइन आएगा, है ना, फिर आएगा आपके पास सेवन, फिर आपके पास आएगा फाइव। तो काउंट कर लो भाई कितने रोज हैं, this is one two three four five six seven eight nine ten, आपका आंसर भी n is equal to ten आया था। तो total there are ten rows, right. Now next question, find the thirty first term of an AP whose 11th term is 38 and the 16th term is 73. So again very typical and very interesting question. आपको भाई थर्टी फर्स्ट टर्म पूछा गया है, ठीक है, आपको फाइंड आउट क्या करना है, आपको ए थर्टी वन फाइंड आउट करना है, ठीक है, this you need to find out. आपको दिया क्या है, eleventh term, so A eleven is thirty eight, right, and then you are given with sixteenth term is sixty three, right. इसका जो सिक्सटीन्थ टर्म है ये आपका सेवेंटी थ्री है, सॉरी, तो भाई A sixteen is given to you as seventy three, आपको थर्टी वन निकालना है ना। How do you do that, right. A eleven आपके पास दिया है, मतलब कि ए प्लस टेन डी जो है वो आपके पास दिया हुआ है, A plus ten D is thirty eight, right. Then A sixteen दिया हुआ है, यानी कि A plus fifteen D, this is given to you as seventy three, right. Basically आप इसको सब्ट्रैक्ट कर दो, ये आपका इक्वेशन वन है, ये आपका इक्वेशन टू है, तो let us do equation two minus equation one, या इधर वे इक्वेशन वन माइनस टू भी कर सकते हो। तो भाई ए और ए कैंसिल हो गया आपका, फिफ्टीन माइनस टेन बचा फाइव, तो five D that is equal to seventy three minus thirty eight, right. Seventy three minus thirty eight कर दोगे भाई तो थर्टीन माइनस एट फाइव हो गया, फोर माइनस थ्री वन फिफ्टीन हो गया, राइट, सॉरी सिक्स माइनस थ्री ये थ्री हो गया आपका, तो thirty five. So five D is equal to thirty five, यहाँ पे आपका डी आ गया, डी की वैल्यू आ गई seven, right. So D is seven. अब देखो आपको डी मिल गया है, अब आप इस या तो इक्वेशन वन में या तो इक्वेशन टू में डी की वैल्यू डालो, आपको आंसर मिल जाएगा, राइट। तो इक्वेशन वन में अगर हम डी की वैल्यू डालें तो भाई हमारा आ जाएगा ए प्लस, है ना, this implies A plus ten times seven, ten times seven is equal to thirty eight, है ना, यानी कि A is equal to ten times seven क्या है आपका सेवेंटी है, तो thirty eight minus seventy, right, thirty eight, so thirty eight minus seventy क्या होता है भाई थर्टी टू, है ना, माइनस थर्टी टू, तो ए की वैल्यू हो गई minus thirty two, right. A is equal to minus thirty two and you have D, D आपके पास आया था D is equal to seven. अब आपको फाइंड आउट क्या करना है, ए थर्टी वन, तो भाई ए थर्टी वन क्या होता है, ए प्लस थर्टी डी, है ना, ए प्लस थर्टी डी क्या होगा भाई, ए आपका है minus thirty two plus thirty times seven, right. So minus thirty two plus three seven ज़ा twenty one, two hundred ten, basically two hundred and ten minus thirty two, है ना, तो एट इलेवन एट है ना, zero ten ten minus three seven one, one seventy eight. So this is your answer, ठीक है, one seventy eight is is your thirty first term. So A thirty one is equal to one seventy eight, right. So fairly simple question है ना, कुछ डिफिकल्टी नहीं थी इसमें, कुछ आपने नया सीखा नहीं, बस जो चीज़ आपको पता है इस, इसको लेके उसको आपने अप्लाई किया कि भाई ए ए इलेवन होता है A ten A plus ten और ए सिक्सटीन होता है ए प्लस फिफ्टीन उसके बाद फिर आपकी जो अरिथमेटिक स्किल्स थी, है ना, कि आपको कैसे वेरिएबल्स को सॉल्व करना है तो यहाँ पे आपको ए और ए कॉमन था तो आप इसको कैंसिल आउट करके five D equal to thirty five लिख पाए और उसके बाद डी की वैल्यू आ गई, उसके बाद ए की वैल्यू आ गई, फिर ए ए ए थर्टी बनाना उसके बाद काफ़ी आसान हो गया उसके लिए right now next question the seventh the seventeenth term of an AP exceeds uh, its tenth term by seven find the common difference ठीक है अब सेवनटीन्थ टर्म जो है वो एक्सीड कर रहा है टेंथ टर्म से बाय सेवन इसका क्या मतलब हुआ कि A seventeen minus A ten जो है that is equal to seven ठीक है ए सेवनटीन या, या आप इसको ऐसे समझ लो या तो आप ऐसे समझ लो कि A seventeen is equal to A ten plus seven ठीक है दोनों सेम चीज़ें हैं कुछ अलग नहीं है दोनों वो बोथ स्टेटमेंट्स आर सेम तो seventeenth term of AP है जो वो एक्सीड कर रहा है टेंथ टर्म से बाई सेवन ठीक है? So A seventeen is equal to A ten plus seven now find the common difference हमको भाई डी की वैल्यू निकालनी है राइट तो यहाँ पे अगर हम ए सेवन ए देखो ए सेवनटीन क्या होता है? ए सेवनटीन होता है A plus sixteen D right this minus A ten A ten क्या होता है आपका? A plus nine D right now this is equal to seven अब आपको डी की वैल्यू निकालनी है। अब देखो, काफ़ी काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है ये। A plus sixteen D minus A minus nine D is equal to seven right इसके बाद देखो ए और ए आपका कैंसिल हो गया। सिक्सटीन माइनस नाइन कितना होता है? सिक्सटीन माइनस नाइन आपका होता है seven seven D is equal to seven D is equal to one तो कॉमन डिफरेंस कितना आ गया आपके पास? The common difference is one है ना? बहुत सिंपल क्वेश्चन ओके ऐसे सिंपल सिंपल क्वेश्चन भी आ जाते हैं, आपको क्वेश्चन देके घबराना नहीं है। ठीक है? वो कहते हैं ना कि आप अपने अपने लिए चीज़ें मुश्किल आप बना सकते हो। ज़्यादातर जो क्वेश्चंस होते हैं वो सिंपल आते हैं, वो ईजी आते हैं बट वो उनका जो लैंग्वेज होता है वो कुछ ऐसा होता है, आपके जो दिमाग में आप उसको परसीव करते हो, वो कुछ ऐसा करते हो कि आपको लगता है कि ये क्वेश्चन तो बहुत डिफिकल्ट है। वैसे आपको पढ़ने में लग सकता है seventeenth term of an AP exceeds tenth term by seven तो यहाँ पे कुछ शायद लैंग्वेज में आपको घुमाने की कोशिश की जा रही है बट जब आपने क्वेश्चन देखा so this is hardly a ten और twenty seconds question right so D आपका वैल्यू हो गया common difference that is one है ना? So that's all in this session I hope जो आपका एपी है वो यहाँ पे क्लियर हो गया हो, है ना? स्कूल में आपने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है arithmetic progression बट एक रिविजन जो है, बहुत ब्रीफ रिविजन उसके क्वेश्चंस कैसे आते हैं, उसको सॉल्व कैसे करना है अप्रोच कैसे करना है, उसका एक ब्रीफ रिविजन आपको यहाँ पे मिल गया होगा right so that's all in this session thank you.